तो घरिब सेंटिस में अब सबका स्वागत आज हम जानेंगे मिशन शक्ती हमारे एसेट टेश्ट के बारे में है एसेट यह एन्टी सेटलैट तो वीडियो को मैं तीसरी बार रेकॉड कर रहा हूं अभी क्योंकि बहुत सारे नए डीटेल्स पता चले और काफी सारे मेरी मिस्टीक्स भी तो चलिए जानते हैं हम इस वीडियो को चार सेक्शन में डिवाड करेंगे सबसे पहले सेटलैट के बारे में जानेंगे फिर हम जानेंगे हमारे मिसाल के बारे में और इसरो ने अपने वेबसाइट पर और प्रॉशर में उसे as a imaging satellite करके mention किया है वो एक solar synchronous polar orbit में था अब ये polar orbit है, polar orbit है नौथ से south pole move करना satellite को और दूसरा थे equatorial orbit अब SSPO ये solar synchronous polar orbit is special है ये ऐसा orbit है जिसमे solar panels को पर हमेशे light गिरते रहेगी इसलिए spy satellite जो है, वो mostly इस orbit में रहते हैं, owners satellite का DRD और defense research development organization तो बहुत, बहुत secretar का गया था, वो अच्छी कासी confidentiality maintain की कही थी, बिल्कुल नहीं समझ रहा था, नाम से भी नहीं और कुछ भी नहीं 780 kg का कुछ है, अगर आप उसके photos देखो गए, तो काफी boxy boxy सा design है उसका, काफी अच्छी secrecy maintain करे थी, इस satellite को इसी कारण के वज़े से launch किया गया था, इसी साल 24 January को launch किया था, तो ये mission दो साल से planning में है, और अभी execute किया गया, अब जानेंगे आपर मिसल के वार में, तो technical speaking कि हमार मिसल की तीन stage है, first stage, second stage, और kv stage, याने kill vehicle stage, तो first and second stage है, वो है, वो orange part, ये उसको atmosphere के बाहरो space में लेकी जाने की काम करेंगा, अब ये जो है, काफी सार लोग कह रहे है कि ये K4 missile booster है, अब जो K4 missile है, ये बहुत top secret India की missile है, किसी को नहीं बता उसके बारे में साधा कु ये ही वो चीज है, जो finally attack करेंगे, अब सबसे उपर का जो pointed section है, वो separate होगा, और वो reveal करेगा, IIR seeker, आप simple बाशाओ में इसे camera समझ सकते है, जो targets को search करता है, अब ये seeker lock भी करता है, targets को, अब जो नीचे dots दिख रहे हो, वो है thrusters, छोटे छोटे thrusters, इसे RCS भी कह सकते है, य यानि उस kill vehicle को उपर नीचे आगे, पीछे sidewards, move करने के लिए, और जाता बढ़े thrusters उसके नीचे गोल, तो ये बहुत fast काम करते है, आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाता हूँ, कितना fast है, ये response time का, तो जैसे आप देख सकते हो, बहुत fast और ये important है, क्योंकि जो relative velocity वे हो, करीब 10 km एक सेकेंड में है, तो बहुत fast react करना पड़ता है, और बहुत precise होना पड़ता है, अब जानते है, exact approaches कैसे थे, तो सबसे पहले, radar ने detect किया satellite को, ये information, main control center में भीजी गई, ये बहुत important होता है क्योंकि exact timing और exact location पता होना चलता है, और फिर launch time select होता है, मिसाल का, मिसाल launch होती है, अपना maneuvers करती है, first is separate होता है, second is separate होता है, kill vehicle independently release होती है, अब kill vehicle खुद के उपर है, अब kill vehicle खुद को maneuver करेगी, thrusters use करेगी, और align करेगी खुद को, अब ये collision बहुत तरह हो सकते है, या तो head directly hit करना, ascent पर या उपर चड़ते होके हिंड करना, descent पर या विसाल उपर जाके नीचे आते होके hit करना, तो इस case में कुछ लोग करें कि head on हो आता हो और कुछ लोग करें ते ascent पर, तो मुझे तो लग रहा है ascent भी होता, यानि climb करते होए, वीडियो देखके, तो in fact DRDO ने बहुत कूल वीडियो रिलीज किया इसके वारे मैं, मैं शॉक टू डियडियो ने रिलीज भी किया, ऐसे वीडियो दिखते नहीं usually, तो आप ये वीडियो देख लिजे कैसे lock हो और hit किया target, तो बहुत कूल वीडियो है वो, thanks to DRDO ये रिलीज करने के लिए, तो ये बहुत ब अब कुछ लोग कहते हैं कि हमारे satellites को सेफ रख पाएंगे, अब कुछ लोग कहते हैं कि हमारे satellites जो है, especially spy satellites ये एक quick maneuvering thrusters के साथ आते हैं, मतलब वो अपना orbit के चेंज कर सकते हैं, तो इनकेस वो satellite smart है, smart है कि वो अब डिटेक कर सकता है, एक threat तो अपना orbit चेंज कर पाएगा, अब इसका बार में sure नहीं है, कोई day or day or employer source ही जो बता सकते हैं कमेंट में तो ज़रूर बताईए, ज्यान कि अगरी भी सबसे बड़ी, जै हिन, जै भारत!